अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सदीका, आप देख रहे हैं YouTube channel Saddiqa's secret recipes. आज मैं आपके साथ दाल माश और चिकन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए ये मैंने माश की दाल ली है एक कप। ये धुली हुई छिलके के बगैर जो दाल है इसे साफ़ करके कम अज़ कम एक घंटा पहले आप इसे भिगो दें। दो से तीन पानी धो के आपने इसे पानी डाल के इसके अंदर आपने इसे छोड़ देना है एक घंटा। अब इसके अंदर जो चिकन डालूँगी वो मैं बॉयल करके वो श्रेड करके वो डालूँगी। आप चाहें तो पूरा वो हड्डी के साथ भी ले सकते हैं या फिर आप बोनलेस डाल लें। अब मैंने इसे धो लिया, अब इसे बॉयल करने लगी हूँ एक सॉस पैन में डाल के। अब इसे बॉयल करके इसे मैं वो हड्डियाँ अलग कर दूँगी और ये जो स्टॉक बचेगा इसके अंदर यखनी वो भी इसके अंदर ही इस्तेमाल करूँगी। अब मैंने वो सॉस पैन में पानी डाल के चूल्हे पे रखा है और इसके अंदर अब माश की दाल डाल रही हूँ। ये मैं अलग से बॉयल कर लूँगी। ये सबसे आसान तरीका है ये बिगिनर्स के लिए भी। आप इसे अलग से बॉयल करें, फिर ये खिली खिली सी मज़े की बनेगी। अब जो ऊपर झाग आनी है, जैसे ही उसमें उबाल आएगा झाग आएगी, झाग आपने उतार देनी है। फिर इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी डाल के इसे इतनी देर बॉयल करना है जब तक ये गल जाए। ये तरीका आसान है और खिली खिली सी इस तरह मज़े की दाल बनती है। अब इसे आपने ध्यान रखना है, फिर भी वो उबले ना, आंच स्लो कर दें, फिर आपने इतना ढक्कन बंद करके पकाना है। अब इसके अंदर अदरक ज़्यादा जाती है। मैंने अदरक ली है लहसुन के पाँच से छः जवे, एक मीडियम प्याज, एक टमाटर और तीन से चार सब्ज़ मिर्ची और अदरक का मैंने वो दो इंच का टुकड़ा लिया। ये माश की दाल में अदरक ज़्यादा मैं डाल रही हूँ। अब मैंने वो आधा कप कुकिंग ऑयल कढ़ाई में डाला और इसके अंदर वो ब्लेंड करके सारी चीज़ें थोड़ा सा पानी डाल के वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब इसे अच्छी तरह मसाले को भून लेना है। ये सबसे आसान तरीका है। ये मैं चिकन को बॉयल करके श्रेड कर रही हूँ। आप चाहें तो पूरा चिकन भी इसके अंदर जिस तरह वो बनाते हैं वो आप इसके अंदर मसाले के अंदर भून लें। अब इसके अंदर नमक एक टीस्पून, सुरख मिर्च मैंने एक टीस्पून डाली है भर के। इसके अंदर मैंने कश्मीरी मिर्च भी ऐड की होती है, इससे कलर अच्छा आता है। और आधी टीस्पून इसके अंदर हल्दी। कश्मीरी मिर्च मैंने सुरख मिर्च के साथ ही थोड़ी सी मिक्स की है ताकि वो उसका कलर अच्छा आए। आधी टीस्पून हल्दी डाली है और इसे अच्छी तरह मसाले को भूनना है। अब जो वो चिकन के अंदर से चिकन बॉयल हो चुका है, जो उसके अंदर से वो यखनी स्टॉक सा बचा है वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है ताकि वो अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। अगर आपने बोनलेस डालना है तो आप इसके अंदर बोनलेस इस तरह मसाला भूनते हुए वो डाल लें, वो जल्दी गल जाता है। और अगर आपने फुल चिकन डालना है तो वो भी इसके अंदर डाल के भून सकते हैं। अब भुना हुआ ज़ीरा इसके अंदर एक टीस्पून भर के डाल दिया है पिसा हुआ, और चिकन जो है ना उबला चिकन श्रेड करके वो भी डाल दिया है।
और थोड़ी देर इसके अंदर भूनूंगी। मसाला अच्छी तरह भुन चुका है, उसका ऑयल ऊपर आ गया था। फिर मैंने इसके अंदर वो चिकन की यखनी डाली है ताकि इसके अंदर अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। आप इसे ये बनाएं, ये बहुत मज़े की बनती है। और अगर आपने ये चिकन वगैरह नहीं भी डालना तो आप ऐसे ही वो दाल को अलग से बॉयल करें और मसाला इस तरह यही वाला मसाला भून के आप इसके अंदर वो दाल डाल दें। अब दाल गल भी गई है, ये आप चेक कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसके अंदर जो पानी है इसके अंदर ही ये मैंने डाल दिया है। आप इसे मिक्स करके ये बहुत आसानी से, एक तो ये जल्दी बन जाती है और एक इसका वो खिली खिली सी बनती है अगर आप इसे अलग से बॉयल कर लें। ये बॉयल करते हुए ये जल्दी गल जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आपने पहले इसे भिगो के ज़रूर रखना है। आप इसे मिक्स करके थोड़ी देर के लिए इसे कवर करूँगी ताकि वो सारा इसके अंदर वो फ्लेवर आ जाए। काली मिर्च डाल रही हूँ इसके अंदर आधी टीस्पून, ये आप ज़रूर डाल लें, एंड पे इसका मज़े का फ्लेवर आता है। और इसके अंदर आपने अदरक ज़्यादा डालनी है। थोड़ी सी मैंने वो काट ली है, वो जुलियन काट में लंबाई में थोड़ी सी, और बाकी मैंने सारी इसके अंदर वो ब्लेंड कर ली थी। अब ये पक चुकी है। थोड़ी देर के लिए इसे कवर करके आंच स्लो कर दूँगी। सिर्फ़ इसके अंदर नमक, मिर्च, हल्दी, काली मिर्च मैंने अभी डाली है और इसके अंदर ज़ीरा गया, और इसके अंदर कुछ भी मसाले वगैरह नहीं जाते और बहुत मज़े की बनती है। अब ये बन चुकी है, अब मैं इसे निकाल रही हूँ। आप इसके अंदर मेथी आप वो डालें, सब्ज़ धनिया डालें। ये दाल इस तरह झटपट बन के तैयार हो जाती है, चिकन और माश की दाल। अब मैंने सब्ज़ मिर्च थोड़ी सी मैंने निकाल ली है और सब्ज़ मिर्च और थोड़ी सी मैंने अदरक डाल दी है, वो लंबाई में कटी। आप इसे बनाएं रोटी के साथ, नान के साथ, ये इसी तरीके से बना के एंजॉय करें। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।